पूछ रही हूं पता नहीं जवाब आप धेंगे की नहीं जो सर्जिकल स्ट्राइक्स जिस दिन हुआ तो कहा जाता है कि आपको लाइव इंफरमेशन दिया जा रहा था आपको स्टेप बाइस्टेप पता था कि क्या हो रहा है उस वक्त आप क्या सोच रहे थे क्योंकि ये संभव था कि सर्जिकल स्ट्राइप ऑपरेशन सक्सेस्फुल ना हो तब उसकी जिम्मेदारी भी आप पर होती कि एक बॉच्च्ट स्ट्राइक है और ये भी हो सकता था कि लोग आपको एक वार मॉंगरिंग लीडर के तौर पर समझे कि आपने पाकिस्तान पर आक्रमन्ट किया आप जंग छेड़ना चाते हैं उस वक्त आपके मन में क्योंकि ये पहली बार था कि आपके मन में उस वक्त क्या था तेखे जब ओरी की घटना गटी और जिस प्रकार से हमारे सेना के जवानों को मार दिया गया जलाया गया उस घटना ने मुझे बहुत बेचेन बना दिया था और मेरे भी तर एक आक्रोस था मैं बेचेन हो गया था कि मैं केरल गया था मैंने केरल में पब्लिक मिटिंग में इसका जिकर भी कर दिया कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा था लेकिन कि मैं लोग तंत्री की ववस्था का प्रतनी दिया और मेरा व्यक्तिगत गुसा मेरा व्यक्तिगत आक्रोस मरी व्यक्तिगत बेचेनी इस पर व्यवस्था पर कभी प्रभाव नहीं होना चाहिए मैं संतुलत समझता हूं लेकिन ऐसा हुआ क्यों इसके लिए मैंने सेना के लोगों से लगातार चर्चाए की लेकिन मैंने अनुभाव किया कि मुझसे तो सेना के अंदर आग ज्यादा लगी हुई है वे किसी भी हालत में इस परिस्तिती में देश की जाइन करके लाइए मेरे पास क्या है क्या रिक्वार्मेट है और मैंने का आप जीतना भी कर सकते हैं करिए अब सोचने में कमी मत करना पिर बैठके ताइक करेंगे कि इतना कर सकेंगे नहीं कर सेंगे मैं उनको खुली छूट दी उन्हों ब्रा प्लान किया वो लेके आए म मेरे पास कि दो बार हमको डेट बदलनी पड़ी इस आपरेशन की क्योंकि मैं फुल सेकृरिटी चाहता था अखिर कर अपरेशन ता हुआ हुआ मैं जानता हुँ कि यह बहुत बड़ा रिक्स था और रिस्क मुझे राजनी थी फाइदय और नुक्षान वाला रिस्क में कभी सोता नहीं हुँ मेरे जवान उनका कोई नुक्षान नहीं हो रहा है क्योंकि वो हमारे शब्द पर जिंद्गी लगाने लिए निकल पड़े हैं तो उसके लिए जो कुछ साधनों की जरूत थी उसको भी कुछ साधन भी चुटाए गए तकि कोई तकलीफ नहीं हो दूसरा यह तह किया कि उन सब्सक्राइशन ट्रेनिंग की गई उसमें भुभाग महां की अर्चने उसको भी देखा गया क्या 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 रुकावटे आ सकती इमेजिनेशन करना उसकी भी चिंता की गई और मैं इन चीजों को मेरे लिए बड़ा लर्निंग एक्स्परियेंस था तो मैं भी उसको मुझे बड़े चाव से समय देखर करकर देखता था कैसे कर रहें क्या कर रहें और मुझे भी एक सिखनों को मिल रहा था फिर हम जब बैटे तो हमने दिरने किया भाई आप सो एंसो डेट हम करेंगे कौन कहां रहेगा उसका में टीम के लोग वह भी ताई किया और ताई यह किया कि सुर्यों दय कि पहले हमारे लोग वापिस आ जाने चाहिए और मैंने इस परस्ट आदिश दिया था कि सफलता मिले या विफलता उसकी चंता छोड़ देना लेकिन सुर्यों दय कि पहले खीजले इसा नहीं जो भी काश्वल्टी नहीं होनी चाहिए सक्सेस्फुल मिशन सक्सेस्फुल हो विफलो लेगे सुर्यों देके पहले वापिस हो सकता है हम विफलो करके लौटना पड़े भी फलो के लौट मतलब सुईसाइड मिशन नहीं था लेकिन मैं मेरे जवानों क मरने नहीं दूगा यह मेरा पहला मिश्टर सुंतर उनको वैल एक्विप किया गया था वैल ट्रेन किया गया और उनको खुद को निर्णे करने का मौका दिया था कि बताव वैसना बड़ा इसकी काम है तो चांट करके लोग निकाले थे इस प्रक्रिया में थोड़ा समय भी बड़ हो गया कि शुर्यदय होते तक मैं फिर बेचन होने लगा हूं कि मन में होता था कि क्या हुआ गंटे पर से कुछ खबर नहीं आ रही है पढ़ा तो लगातार आ रही थी दिकले हैं पहले टुकड़ी यह दूसरी टुकड़ी यह ऐसा है लेकिन कि शुर्यदय होने के बाद भी मुझे खबर नहीं आने लेगी तो मैं थोड़ा बेचन होने लगा हूं अब मैं भी नहीं चाहता कि मैं अपनी तरफ से उधर कॉम्यूनिकेट करूं कहीं और तकलिव हो जाए तो काफी यहने करीब करीब सुर्यदय के भी एक घंटे के बाद वो समय मेरे बहुत कठीन था बहुत मुश्किल था कि मैं जिंदा लोटने के खबर सुनने के लिए में बहुत कि इतना नुक्सान हुआ वह बात का विश्य लेकिन मेरा जवान जिंदा लोटने मेरी पहली प्रांथ पिकता थी फिर एक खबर आई करीब घंटे भर के बाद कि अब वापिस हमारी सिमा में पहुंचे नहीं है लेकिन हमारी दो-तीन टुकडियां सेफ जोन में आ गई है लेकिन चलने निकलते और कोहीं रेंगते हुई निकलते तो समय लगेगा लेकिन अब हमारा सेफ जोन है इसलिए मैंने का फिर भी आखिरी व्यक्ति के पहुंचने तक मुझे खबर चाहिए लेकिन वो हम करीब सुरियोदे के बाद दो घंटे तक वापिस आने का करम चला और आखिरी व्यक्ति आ गया तो फिर हमने केमिनेट कमिटे ऑन सेक्यूरिटे की मिटिंग बुलाई और उनको मिडिया ने आर्मी के लोगों ने आकर के सारा ब्रीट किया उसके बाद पाकिस्तान को बताना ये कामिनेट कमिटे ने सेक्यूरिटे रताए किया और पहले पाकिस्तान को सुचना करों को ऐसा ऐसा हुआ ह और उसके बाद मिडिया को पताना तो पाकिस्तान के लोग टेलिफॉन पर आते नहीं थे बिडिया को 11 बजे बुला लिया था मिडिया भी परिशान था कि यह क्या बात है बोलते नहीं कुछ बात करीब साड़े गारा पौने बारा बजे हुई तो बारा बजे फिर प्रेस को सारा देश को बताया तो मेरे लिए ये पल भाव थी एक प्रकार से एकसेटमेंट भी था चिंता भी थी और मैं पूरी तरह खुद इन्वाल था बारी नजल ले रहा था लेकिन जिस प्रकार से अप्रेशन किया जिस बारी के से किया हमारी सेना के शक्ति का मुझे एक नए परीचे हुआ थी हमारी सेना में ये जो सामर्ध है रध्वूत है और मैं तो λαण सर जुगा हो कि नमन करता हूं कितनी बारी के से इतनी परफेक्ट ले उन्होंने प्लान किया और इसलिए गर्व होता है हमारी सेना पर